हेलो दोस्तों आज हम बनाएंगे आलू कोपता तो चलिए दोस्तों बनाना शिरू करते हैं तो यहां लिया है मैंने एक कटोरी बेशन बेशन में डालेंगे जमाएं आधी चोटी चमाच और नमक आधी बड़ी चमाच इसी के साथ डालेंगे या मीता सोड़ा दो चुटकी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब डालेंगे इसमें तोड़ा तोड़ा करके पानी पानी डाल के इसका गोल बना लेंगे कि अब पांच मिलत कर लेड़ा कर देखे जाएंगे यहां पर लिया ने तीन आलू और अलू को अबले हुए हैं आलू है यहां लिया मैंने एक बड़ी प्याच और यहां लिया है कट वो धनिया वर यहां लीए ने अब डालें इसमें डाल दिया हरी मिच्ची अब डालेंगे इसमें कटा हुआ हरा दनिया यहां डालेंगे प्याज बारिक कट हुई अच्छे से मिक्स करेंगे अब डालेंगे इसमें एक बड़ी चम्मच भाल मिच्ची पाउडर यहां डालेंगे थोड़ी चम्मच नमक लेंगे स्वाद अंशर यहां लेंगे चाट मसाला और अच्छे से मिक्स करेंगे सारे मसालों को मैं यहां बना ले स इससे उससे बना लिए अब बना लेंगे ऑन लिए इस तरीके से आजां को बना लेंगे आज है तो देखिए यह भी बनके तैयार है यहांने गोले बना लिए और इधर हमारे पांच बिलेट हो गए वेशन को आप गोल के अंदर इंको गोले को डालेंगे फिर करेंगे फिर आई इसमें मेड़ें मड़ेंगों सब्सक्राइब थ** वेशन पर सब्सक्राइब देल пол गड़ें तल बेस्त पर जाड़ें तल पर करें इसे गड़ाए में çalış़े नमड़े तल को परहाए मैं करें न करें दीमा लिल के टो पर खेल गोल हमारा थोड़ा पतला था तो हमने बेशन डाल के इसको गाड़ा कर लिया है थोड़ा और अब लेंगे आलू को गोल और इसको डिक करेंगे इस तरीके से चार तरफ सम और इसको डालेंगे तनने के लिए थोड़ा से उपसर बेशन लगाती है इसी तरीके से दूफरा भी डालेंगे इसे तेल में टिक करते हुए इसको भी डालेंगे और इसी तरीके सम सारे पकवड़े डाल दे लिए इसमें आलू के तो मैंने पकवड़े डाल दे इसमें और अच्छे से फ्राई कर लेंगे दोरो तरफ से पलटते हुए अब इसमें पलट लिया है और दिमी गैस पेस को सिखने देगे अच्छे से हमारे यह सिख गया है और उनको निकारेंगे प्लेट में तो हम बादी के भी तल लेंगे तो बागी के विए हमने तल लिये हैं हमारे अलू कोप्ता बनके तयार अगर अलू कोप्ता पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्क्राइब करें बैल आगें बटन दवना न भूलें कमेंट वोक्स में बताएं कि आलू को प्ता कैसा लगा तो अपने गर तो बनाएए खाएए आनन होटाएए कि शुक कि वाओए अवार तो बेसा घ्लू करें न भीडियो के ड्नाए uppर बनाएब जगर सकती हदां बनाएं के लिस कि याल लग हो यह मैं अाना न च JIMेणवाएंग। झाल झाल